अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटस्ट वीडियो के बारे में अफडेट जानें सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरिट वीडियो की तरफ साबका करिकेटर भी है इमरान हान 5 अक्तूबर 1952 को पाकिस्तान के दूसरे बड़े शहर लाहोर में पैदा हुए आपकी मौजूदा उमर 64 साल है पूरी दुन्या इमरान हान को इमरान हान के नाम से जानती है लेकिन इनका मुकमल नाम बहुत कम लोग जानते हैं विवर्स इम इमरान हान का मुकमल नाम इमरान एहमद खान न्याजी है इनके वालिद का नाम इकरामुला खान न्याजी था जो के पंजाब में एक सिवल इंजिनियर थे इकरामुला खान न्याजी की चार बेटियां और एक बेटा है यानि के इसका मतलब यह हुआ कि इमरान हान अकेला और इनके चार बेहने हैं जिनके नाम अलीमा खानम, रानी खानम, उज्मा खानम और रूबीना खानम है इसके इलावा आपकी वालिदा का नाम शुकत हानम था इन्होंने अपनी जिन्दगी में दो शादियां थी पहली बीवी का नाम जमाइमा गॉर्ड स्मित है इनमें से इमरान हान के दो बेटे हैं जिनके नाम सुलिमान, ईसा खान और कासिम खान है जमाइमा गॉर्ड स्मित ने शादी के कुछ महीने पहले इसलाम कबूल कर लिया था इसके इलावा इनकी शादी इमरान खान से 16 मई 1995 को और तालाख 22 जून 2004 को हुई इसके बाद इमरान हान की शादी 2015 में रहाम हान से हुई और 2015 में ही तालाख भी हो गई इमरान हान ने अब्तदाई तालीम लाहोर से हासल की ये जिस स्कूल में पढ़ते रहे उसका नाम कैथिडरल स्कूल लाहोर और जिस कॉलिज में पढ़ते रहे उसका नाम एकिसन लाहोर कॉलिज है इमरान हान अब्तदाई तालीम हासल करने के बाद आला तालीम हासल करने के लिए बरतानिया चले गए बरतानिया से रॉयल ग्रैमर स्कूल में पढ़ते रहे और फिर आक्सवर्य यनिवस्टी से बी-ए आउनर्स किया इसी दुरान इमरान हान 1974 में आक्सवर्य यनिवस्टी क्रिकेट टीम के कैप्टन भी रहे वीवर्ज चले भीमरान हान के करिकिट कैरियर के बात करते हैं पाकिस्तान निशनल करिकिट hington टीम जॉइन करने से पहले इमरान हान ने क्रिकिट का आगाज 1979 में लाहोर की तरफ से सरगोदा के हिलाफ मैच खेल कर किया इसके बाद 3 जून 1971 को पाकिस्तान नेशनल क्रिकेट टीम जाइन की इमरान हान ने इंटरनेशनल लेवल पर 1971 में इंगलेंड के हिला पहला टेस्ट मैच खेला उस वक्त इमरान हान की उमर तकरीबन 21 साल थी इसके बाद इमरान हान 1973 से 1975 तक यूनिवस्टी आफ आक्सवर्ड ब्लू क्रिकेट टीम के लिए खेलते रहे इमरान हान 1976 में मुस्तकिल तोर पर पाकिस्तान वापस आ गए और 1976 और 77 क्रिकेट सीजन अपने मुल्क की तरफ से खेलते रहे जिसमें इन्होंने न्यूजिलैंड और आस्ट्रेलिया की टीम का सामना किया इसके बाद इमरान हान वेस्ट इंडिस बे आस्ट्रेलियन सीरिस खेलने के लिए चले गए जहां पर इनकी मुलाकात टोनी ग्रेट से हुई उसके बाद इमरान हान ने वर्ड सीरीज क्रिकेट खेलना शुरू कर दी 1981 से 1982 तक लाहोर में सीरी लंका के आठ खिलाडी सिर्फ 58 स्कोर दे कर आउट कर दी और 23 मरतबा एक इनिंग में 5 विकेट्स हासिल की इसके इलावा इमरान हान दुनिया के तेज तरीन बाइलर्स की लिस्ट में शामिल है आपकी फॉस्ट बाल की स्पीड 149.7 किलो मीटर पर और थी इमरान हान ने 1982 में 9 टेस्ट मैचिस खेले और अपनी तेज गेंदों की वज़ा से 62 विकेट्स हासिल की इमरान हान की तेज सरीन बालिंग का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि जनर्यू 1983 को इंडिया के हिलाफ मैच खेलते वक्त इनके टेस्ट बालिंग रेटिंग के पॉइंट्स 922 से ज्यादा थे इमरान हान टेस्ट मैचिस में एज आ बैट्स मैं चटे नमबर पर खेलते थे इसके इलावा इमरान हान ने अपनी जिंदगी का हाईस्ट 132 स्कोर 1991 में आस्ट्रेलिया के हिलाफ मैच खेल कर किया यानि केस का मतलब ये हुआ कि इमरान हान ने एक मैच खेल कर 132 स्कोर का टार्गिट दिया इमरान हान पाकिस्तान क्रिकेट टीम के पहले कैपटन थे जिनकी क्यादत में पाकिस्तान क्रिकेट टीम ने भारत को भारत और इंगलेंड को इंगलेंड में हराया पाकिस्तान क्रिकेटीम ने 1992 को इमरान हान की क्यादत में खेलते हुए पांचवा क्रिकेट वर्ड कप जीता ये अजाज अभी तक पाकिस्तान सिर्फ एक बार हासिल कर चुका है इमरान हान ने अपनी पूरी जिन्दगी के क्रिकेट कैरियर में 88 टेस्ट मैचिस, 126 इनिंगs, 3,807 स्कोर किया जिसमें 6 सेंचुरिज और 1850 भी शामिल है इसके इलावा इमरान हान की क्यादत में 149 वांटे मैचिस खेले गे जिन में से 77 जीते गे और 57 हारे गे इसी तरहां इमरान हान का क्रिकेट कैरियर 3 जून 1971 को शुरू हुआ और 1992 को हत्म हुआ 1992 के वर्ड कप को जीतने के बाद इन्होंने क्रिकेट से रिटार्मेट ले ली और समाजी कामों में हिस्सा लेना शुरू कर दिया आपने अपनी वालिदा के नाम से कैंसर के मरीजों के लिए एशिया का सबसे बड़ा हॉस्पिटल शुकत खानम मेमोरियल हॉस्पिटल लाहोर में एक ट्रस्ट के जरिये कायम किया इमरान हन पाकिस्टानी कोम को शोकत खानम मिमोरिया हॉस्पिटल का बानी करार देते हैं इसके इलावा इमरान हन को आस्ट्रेलियन निूस पेपर ओज ने साल के सबसे फूरकशिश मर्द का हिताब भी दिया विवर्ज अब इमरान हान की सियासी जिन्दगी के बारे में कुछ बात करते है इमरान हान ने 25 एपरेल 1996 को पाकिस्तान तहरीके इनसाफ के नाम से एक सियासी जमात कायम करके सियासत के मेदान में पहला कدم रखा अब्तदाई दोर में इन्हें काम्याबिया ना मिल सकी लेकिन मुझूदा दोर में इमरान हान पाकिस्तानी अवाम में हास तोर पर नोजवानों में तेजी से मकबूलित हासल कर रहे हैं 1997 के इंतहाबात में इनकी जमात एक बी सीट हासिल ना कर सकी ताहम 2002 के इंतहाबात में इनहें एक सीट हासिल हुई इसके बाद 2008 के इंतहाबात में इनकी जमात ने परवेज मुशरफ के जेरे निगराने मुनकिद होने वाले इंतहाबात में हिस्सा लेने से इंकार कर दिया 3 नुमबर 2007 को परवेज मुशरफ की अमरजंसी नाफिस करने के बाद आपको नजर बंद करने की कोशिश की गई तहम आप प्लीस को धोका दे कर फरार हो गए इस के बाद 14 नुमबर 2007 को पलीस ने इमरान हान को गिरफतार कर लिया जेल में 4 दिन रहने के बाद 18 नुमबर 2007 को इमरान हान ने 10 गाजी झान जेल में बूरक खड़ताल शुरू कर दी और 22 नवंबर 2007 को इन्हें अचानक रहा कर दिया गया इसी तरह इमरान हाने तकरीबन आठ दिन जेल में गुजारे 30 अक्तूबर 2011 को इमरान हान ने लाहूर में एक जलसे से हिताब किया जिसमें एक लाग से ज्यादा लोगों ने शिर्कत की ये जलसा हकूमत की पॉलिसिस के हिलाव था फिर 22 दिसमबर 2011 को कराची में जलसा किया जिसमें हजारों लोगों ने शिर्कत की 23 मार्च 2013 को इमरान हान ने निया बनेगा पाकिस्तान की तज्वीश पेश की विवर्ज 29 अपरेल 2013 के दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को PMLN यानि के पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज का मेन आपोजिशन समझा जाने लगा इसके बाद जैनूरी 2014 को पूरे पाकिस्तान में इमरान हान का नाम गूँज रहा था इसके बाद 14 अगस्त 2014 को इमरान हान और उनके स्पोर्टर्स ने एक रैली के तोर पर लाहोर से इसलामबाद तक मार्च किया 15 अगस्ट को ये मार्च पाकिस्तान के कैपिटल इसलामबाद में पहुंचा इसके कुछी दिनों बाद ये मार्च हाइ स्क्यूरिटी रेड जोन में दाहिल हो गया अल जिजीरा की एक रिपोर्ड के मताबिक रेड जोन में तीन लोग मारे गए और तकरीबर 590 लोग जहमी हुए जिन में 115 पुलीस आफिसर्स भी शामिल थे इमरान हान और डॉक्टर मुहमद ताहिरल कादरी भी इस मार्च में शामिल थे जिन का एक ही मकसद था विवर्ज फिलहाल इमरान हान की सालों की कोशिचों के बाद हकूमत पर पानामा केस चल रहा है पूरा पाकिस्तान पानामा केस के रिजल्ट का इंतजार कर रहा है दोस्तों अब इमरान हान के कुछ आवार्ड की बात करते हैं इमरान हान को 1976 और उसके बाद 1980 में आल राउंडर फिर्स्ट क्लास क्रिकिटर होने की वेरे से धी क्रिकिट सुसाइटी की तरफ से अवार्ड दिया गया 1983 में इन्हें विजडन क्रिकिटर आफ दी इयर के नाम से बुलाया जाने लगा 1983 में फिर इन्हें प्राइड आफ पर्फॉर्मेंस अवार्ड दिया गया 1985 में सुसेक्स क्रिकिट सुसाइटी प्लियर आफ दी इयर और इसी तरहां 1992 में पाकिस्तान गवर्मेंट की तरफ से हिलाल इम्तियाज का अवार्ड दिया गया 8 जुलाई 2004 को इमरान हान को लंडन में लाइफ टाइम एक्शीवमेंट अवार्ड से नवाजा गया 7 दिसम्बर 2005 को इमरान हान को युनिवस्टी आफ ब्रेड फॉर्ड का पाँछवा चैंसलर बनाया गया 13 दिसम्बर 2007 को इनहें पाकिस्तान में सबसे पहला कैंसर हॉस्पिटल बनाने पर एशियम स्पोर्ट्स अवार्ड की तरफ से अवार्ड से नवाजा गया इसके बाद 2011 में इनहें जिना अवार्ड से नवाजा गया 28 जुलाई 2012 को इन्हें पाकिस्तान में कैंसर के मरीजों का इलाज करने के लिए रॉयल कॉलिज ओफ फिजिकन्ज ओफ एंडिनबर्ग की तरफ से अवार्ड दिया गया 2012 में प्यूर इसर्च सेंटर की तरफ से इमरान हान को पाकिस्तान के उन दस लोगों में से साथवे नमबर पर तसलीम किया गयो जो नोजवानों में दिन बदिन मशगूर होता जा रहा है 2012 में फिर एशियन सुसाइटी परसन और फिर दिसंबर 2012 में इमरान हान को टॉप टैन लीडर्स आफ दी वर्ड की लिस्ट में शामिल किया गया जिसमें इनका नौवा नमबर है विवर्ज इन अवर्ड के इलावा भी इमरान हान को कई अवर्ड और आनर्स इससे नवाजा गया अब देखना ये है कि इमरान हान ने जिस तरह क्रिकिट में तारी ही रकम की इमरान हान स्यासत में भी इसी तरह तारी ही रकम कर सकते हैं ये नहीं और लास्ट में सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि अल्द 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 हमारे मुल्क को एमानदार और दयानदार हुकमरान अता फर्माए आमीं